हेलो डियर सुड़ां वेलकम तो म्चुल法्ण का फाइदा क्या होता रैट? तो पहले म्चुल फणन का मीनिंग पढ़ते हैं, एक सिस्टेमेटिक लिल्ही नम लोग वहां पैसा डालेंगे न जहां रिप्स कम होता है क्योंकि शेर्स में शेर का प्राइस बढ़ता है गिड़ता है तो दर रिक्स जादा होता है तो मुझेशल फंड को कौन समलता है एसेट मैनेजमेंट कंपणी बहुत बड़े बोलते हैं दिगज लोग होते हैं इंटेलिजन पीपल होते हैं जो स्टॉक के पर नजर रखते हैं और ऐसे पर फंड डालते हैं जहां अगर कोई नेगिटीव भी जा रहा है वह हड जाएगा और अपना फंड टॉप कंपणी में इन्वेंट में गाराइड ठीस तरफ से बोल सकते मतलते हैं अपना पैसा है एकृष्ट सेफ्टी मिलता है थे से अपने बोशचनल वन्हान बोब ना मूचिहलरक तो कुण समझत हैं एकृष। कंपनी मतलब बहुत सरे एक्सपर्टेस रहे थे वह एनलाइज करते और टॉप 10 फंड लिकालते वहाँ पॉब्ली का पाइसा इन्वेस्ट करते किक्टों को मालुम नहीं कि कौन सा मिचल फंड में ज्यादा रिटर्न में रिक्स कितना है इसलिए अपना फंड को इन्चे करता है सकता है तो यह fund कोन मैनेज करता है professional जिस पर इक कम होता है और मुआ में कैसे हैं A company जो फंड schonता है fund manager एक जगह पर पईसा नहीं डालता है क्योंकि एक 체ी की जगह डालेगा टाइटनिक में सब लोग ऐंगे तो टाइटनिक कोader मरं जाएग टाइवर्सीव किया जाता है अलाग अलक कंपनी अलागालग सेक्टर अलाग जागे पर डालते अधरेक सेक्टर हो जे तो दुसरा सेक्टर उपर बढ़ रहे लोग aton डाइवर्सीव जाता तो रिक्स का थे कम हो जाता है तो यह फाइद है डावेरसी फायव मतलब एक जगह नहीं अलग अलग जगह और economic of scale का मतलब होता है कि इदर secur statt बहुत ज़्दा लेवल पर खरीदा जाता है बल्क में जब बल्क में lending होता है ना तो क्या फाइदा होता है mutual fund buy and sell large amount of लगता है अकर ज्यादा खरीदेंगे तो ज्यादा खर्च होएगा मदब एक रिक्षे में एक जन बेटो यह तीन बेटो भाड़ा उतने जाएगा ना इसलिए ज्यादा खर्चा करने थे थोड़ा बोकरेश कम लगता है और मुच्वल फंड कैसा है लिक्विडिटी पैसा मिचल फंड सेकृरेटी में इन्वेश करके मिचल फंड में मोगेग सेविंस की अधर डाल देते फैसे विंशे क्या होता है थोड़ा-थोड़ा रिटरंस मिलता और ठोड़ा-थोड़ा बाद में प्रॉपिट का भी अपनों को मज़ास चकना मिलता है तो लिए मिचेल डालती है को एक देडिया क्नविण्स फ्लेक्सिंटिटी बनाप ईंवेस्टेर आराम सुकून मतलब इंवेस्टेर के एजे इंवेस्टी इन वेसे मीचेल फॉंड यार लिस्ट फॉरर में एनवेसिन सुकुन! इन्वेस्ट कर सकते हैं इसको बेच के दूसरा में इन्वेस्ट करनेंगे और इसके टैक्स बेनिफिट भी रहता है अगर आप लोग ऐसी जगह पर इन्वेस्ट्मेंट करेंगे जाग गौवर्मन ने आपको टैक्स देनी की ज़रह नहीं पड़ेगी तो इन्वेस्टर डूनोट पे डिविडेंट टैक्स डिविडेंट ना तो इस पर टैक्स नहीं देना पड़ता है टैक्स माफ बनेपिट मतला एक्जेंट है टैक्स की चूट और यह एकदम ट्रांस्पेरिंसी होती है कुछ की चुपाये नेगी यानद है एकदम सही तर्की से डिस्क्लोज किया जाता है कि कंपगली क्या करती है ख़ाएं इंवेस्ट किया कितना रिटरंश में रहता है कितना गैंटी सेफ रहें तुमको नौलेज जी रहते हैं को बोलते हैं ना आक्बनकर के पैस ? नहीं डाले रहत ताकि investor को भी भरोसा होना चाहिए ना और stability to stock market मतलब mutual fund invest in huge amount in the sacred risk जो mutual fund manager अपना पाइदागार डालते equity market में डालते देखें easily observe the certain loss in the stock market loss भी होने का chance है पर जादा loss नहीं होता है अब्सार्ब कर सकता है उतना ही loss होता है इतना हमें धेल सकते और mutual fund वाले बहुत सरी service भी देते जैसे कि life insurance scheme देते savings कि देते reinforcement of dividend ऐसे जगर पर जालो कि तुमको dividend मिलेगा तो तुमारे mutual fund का benefit होगा क्या हो गया जैसे benefit हो से सक्सान भी है क्योंकि दर रिक्स है market are subject to high risk क्योंकि market जरूरी थाड़ी की उपर ही जाएगा भाई उपर जाएक कि दर आता है नीच्छे भी आता है तो रिक्स वेक्टर भी रहेगा याद रखना है और उनलों का charges भाई ज्यादा रहता है एक सो दो परसंट मतब एक लाग के लोग दो परसंट चार्जर लेकर बहुत ब्रोकरे चार्ज करते हैं और professionalism कही कही नहीं है कभी-कभी management का है may not use their good judgment to invest in securities जो fund manager कभी-कभी कही भी invest करता है तो जिसके करण बाकियों लोग को loss हो सकता है portfolio customization का मतलब होता है some broking firm जो broker होते हैं जो बड़े-बड़ investor होते investor has better control over securities are bought and sold in the behalf the investment can get customer portfolio मतलब क्याता है personal service मिल सकता है पर जो छोटे-मोटे होते है न पोटफोलिय माले जाओ वो proper service नहीं देते हैं किसको नहीं देते हैं अपने investor प्रॉपर service मतलब guidance मिलना चाहिए पर guidance नहीं दे पाते हैं बड़े-बड़े ले दे पाते ओवर लोड मतलब होते हैं देरा थावसाद मुचल फंट इतने सारे स्की में कि बंदा ही कंट पर उता है कि कहा डालू अरे भी बड़ेगा वो भी बड़ेगा ये भी बड़ेगा तो इसके लिए पर चक्रवी में फस जाता है और उनलोग का चार्जेस जादा रहता है हर च रिक्स को एनलाइस करके कमपणी का ग्रोथ होईगा और इन्वेस्टर का भी फाइदा है तो यही मुच्छल वड़न जो शेर्स का पार्ट होता है वेल स्टेडि करके पब्लिक रिया इन्वेस्ट करती है